दोस्तों, आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं एनडीए का टेन प्रैक्टिस सेट जो Arihant द्वारा पब्लिश किया जाता है। तो हर साल पब्लिश किया जाता है, ये न्यूएस्ट एडिशन है। तो फिर अंदर से खोल के देखते हैं क्या क्या है। इंडेक्स में टोटल इसमें two nine two ninety four pages हैं, टेन सेट्स मिलेंगे। तो अंदर देखते हैं स्टार्टिंग के पेज में क्या है। स्टार्टिंग में ये लोग ट्रेंड एनालिसिस देते हैं। ट्रेंड एनालिसिस में ये लोग बताते हैं कि किस टॉपिक से किस साल में कितने क्वेश्चन आए। जैसे कि सेट रिलेशन फंक्शन हो गया तो 2019-2 में कितने सात क्वेश्चन आ गए थे, जबकि 2019-1 में आठ आए थे। उससे पहले आठ आए थे, फिर छः आए थे, फिर पाँच आए थे। इससे हम लोगों को मालूम पड़ जाता है कि कितने कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चंस आते हैं, हर साल कितने क्वेश्चंस आए हैं, तो किस हिसाब से प्रिपरेशन किया जाए उस टॉपिक का। आ, कोई हार्ड टॉपिक है जिससे कम क्वेश्चन आता है तो उसको छोड़ा जा सकता है। और इसमें इंग्लिश से ये बताया कि इंग्लिश में कैसे ट्रेंड एनालिसिस दिया है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। जैसे कि एंटोनियम्स हर कई बार दस दस मार्क का आ जाता है, कई बार पाँच का आता है, कई बार दस दस क्वेश्चन आते हैं, कई बार पाँच क्वेश्चन आते हैं, कई बार दस पाँच में ही रहता है। और spotting the error, spotting the error बहुत हार्ड पार्ट होता है, तो कई बार दस आ जाता है, कई बार पाँच आ जाता है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इससे हमको आइडिया मिल जाता है कि पेपर में किस हिसाब से प्रिपरेशन किया जाए। तो देख लो एक बार। फिर इसके बाद फिजिक्स में, फिजिक्स में ये एनडीए में जीके जीएस सेक्शन जो गैट होता है उसमें सब मिक्स दिया हुआ रहता है, पर इसमें सेग्रीगेट करके बताया कि फिजिक्स में से कितने आए हैं। देखो फिजिक्स में से पच्चीस, सत्रह, बाईस, उन्नीस, छब्बीस, मतलब कि बीस के आसपास रहते हैं ये। तो इससे आपको एक आइडिया मिल जाता है कि फिजिक्स इंपॉर्टेंट है गैट सेक्शन में। और केमिस्ट्री और फिजिक्स के अंदर भी अलग अलग टॉपिक्स कौन से कौन से इंपॉर्टेंट है, किसमें से कितने क्वेश्चन आते हैं वो भी इसमें दिया हुआ है। फिर केमिस्ट्री पार्ट है, केमिस्ट्री में कितने कितने क्वेश्चंस आते हैं, सत्रह, अठारह, सत्रह, अठारह, पंद्रह, मतलब पंद्रह से ऊपर ही रहते हैं। फिर बायोलॉजी में आठ, नौ, आठ, बारह, तो मतलब कि कोई नॉन बायो स्टूडेंट है वो सो, सोच रहा है छोड़ने का, तो देख के छोड़ सकते हैं कि हाँ ठीक है आठ क्वेश्चन आ, आ रहे हैं, आठ क्वेश्चन के बिना भी हो सकता है। और फिर ये history, geography, polity, economics, general knowledge, इनमें से कितने क्वेश्चंस आते हैं हर साल वो दिया हुआ है। तो एक बार खोल के देखते हैं, एक प्रैक्टिस सेट खोल के देखते हैं कि कैसा रहता है। तो शुरुआत में तो कुछ नहीं इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। और इसका दिया ऐसा पेपर वन, सारे क्वेश्चंस रहेंगे जैसे एनडीए में आते हैं क्वेश्चंस। फिर एनडीए के पैटर्न में ही देंगे वो लोग, ऐसे ही रहता है। एक बार खोल के दिखा देता हूँ। इसका जो मैथ्स पेपर है वो मेरे को सही लगा, मैं खुद देख के देखा है। इससे ये वाला ये वाला एडिशन में तो मैं इतना नहीं दिया है, पिछली वाला जो दो हज़ार उन्नीस था वो तो पूरा सॉल्व किया था मैंने। तो उसमें मैंने देखा है कि मैथ्स जो होता है, मैथ्स का पेपर सही होता है इसमें, पर ये जो गैट जो पार्ट होता है ना उसको थोड़ा डिफिकल्ट होता है।
तो मतलब ये देख लेना, थोड़ा गैट पार्ट डिफिकल्ट होता है पर मैथ्स सही है। मैथ्स का जो एनडीए का लेवल होता है ना वैसे ही लेवल सेम है। तो इसमें मैंने गैट पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था जब मैं पेपर सॉल्व कर रहा था। मैं गैट का सिर्फ पास्ट ईयर किया था और इसमें से मैथ्स अच्छी प्रैक्टिस हो गई थी। मैथ्स में जितनी से जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो वो ज़्यादा सही रहता है। दिखा देता हूँ। पार्ट टू जी एस, पहले इंग्लिश अलग ही रहता है, इंग्लिश पार्ट वन में आता है, फिर जी एस पार्ट टू में मिक्स करता है पूरा। फिजिक्स इसमें थोड़े हार्ड क्वेश्चन हैं गैट सेक्शन में, तो ये देख लेना। पर इसका मैथ्स बहुत काम का है और मैथ्स ही तो मेन होता है जिसमें प्रैक्टिस चाहिए होती है। गैट एक बार क्या हुआ कि गैट में अगर आपने पढ़ लिया वो टॉपिक तो आप टिक करके जा सकते हो, तो उसमें इतना पेपर सॉल्विंग की प्रैक्टिस नहीं चाहिए रहती। पर मैथ्स में आपको पेपर सॉल्विंग की प्रैक्टिस चाहिए रहती है। इसका आंसर की पीछे ही रहता है और इसका सॉल्यूशन भी है। इसके सबसे बेस्ट यही काम है, इसका सॉल्यूशन है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं इधर उधर देखने की, आंसर ढूंढने की। तो एक बार आपने पेपर सॉल्व कर लिया तो तुरंत सॉल्यूशन देख के समझ जाओ कि क्या गलती की है। तो बस यही है, पीछे सॉल्यूशन रहेगा, हर सेट में ऐसे ही रहेगा। जीएस का, जीएस में साइंस के क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाए हैं, बाकी जो हिस्ट्री ज्योग्राफी का है उसमें दिखाए कि कौन से टॉपिक कहाँ से क्या काय का कहाँ से लिया हुआ है वो क्वेश्चन। फिर वैसे ही है, हर हर सेट ऐसा ही है। प्रैक्टिस सेट टू, इसमें पहले पूरा पेपर है, एनडीए फॉर वही पहले मैथ्स फिर इंग्लिश और फिर अपना जीएस आता है। इसमें सब मिक्स रहते हैं और उसके बाद अपना आंसर। तो ऐसे ही पूरा बुक है, अच्छा है। टेन सेट्स मिल रहे हैं सही कॉस्ट में। इसका कॉस्ट देख लेते हैं। इधर इतना 265 लिखा है, पर ये आराम से 200 के नीचे मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ से जाके खरीद लेना। अमेज़न और फ्लिपकार्ट दोनों का लिंक डाल दूंगा। तो यही पीछे लिखा हुआ है साइलेंट फीचर्स। तो इसका टोटल पेज साइज है 292। और इसको एक बार आप सॉल्व करते जाओ, गैट भी सॉल्व कर लो क्योंकि पीछे वो सॉल्यूशन दिया हुआ है, तो फिर वहाँ से जाके देख लेना एक बार। तो यही है एनडीए का टेन प्रैक्टिस सेट का रिव्यू। एनडीए में मेन इंपॉर्टेंस प्रैक्टिस की रहती है, जो ज़्यादा प्रैक्टिस करके आएगा उसका ही क्लियर हो पाएगा। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो करना ही है, पर इसके साथ अगर आपका वो आपको अच्छा स्कोर करना है मैथ्स जैसे पार्ट में, तो उसको आपके लिए और प्रैक्टिस करना पड़ता है उसमें। तो फिर थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपको ये रिव्यू अच्छा लगा तो लाइक करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। इसमें एनडीए से रिलेटेड वीडियोस मैं डालते रहता हूँ और दूसरे वीडियोस भी देखना। थैंक्स।